हेलो एंड वेलकम तो महिरागुरु दॉट कॉम्स ऑफिशल यूट्यूब चानल येस करेंट अफेर्स लाइब लाइब हो चुका है 30 माश 2018 का सेशन पॉर आल कॉम्टिटिव उग्जामेशन इच एडलाइन इस एडलाइन इस सेशन की शुरुवात लिंक को शेर कर दीज हम लाइब हो चुके हैं और देखते हैं आज के सेशन की पहली हेडलाइन जिसका इलाइबरेशन देंगे बिल्कुल जे गुरु हमारे साथ में तो लेट्स चेक आउट वेरी फॉर्स हेडलाइन शेखर कपूर को पैसट्वे राष्ट्रिये फिल्म पुरुस्कारों के यहां पर एक अपॉंट्मेंट की हेडलाइन से स्टार्ट हूं कर रहे हैं अब सर इससे किते फैक्स करेंगे मैं अगर यहां पर बात करें तो सबसे पहले के ड्यória एक अनूंसमेंट रहा था तो उनका नेम की याद रहना है in स्क्रीण को जूम कर देते हैं दौर विजपल रहे हैं प्उइंट समझेगा यहां पर याद कर रखना आपको शेखर कपूर चेर्मेन ऑ झसे 65th National Film Award अपार्ट फ्रम बाज करूं तो Minister of Information Broadcasting कौन है जिनका नाम है सिस्मरती इरानी उनके पास एक मिनिस्टरी और है Ministry of the Textile तो यहाँ पर आपको याद रखना है इस्मरती इरानी-Minister of Textile कॉमा Minister of Information Broadcasting and she is a Rajya Sabha MP from the Gujarat Please remember she is a Rajya Sabha MP from the Gujarat इस न्यूस से मैक्सिमम एक लाइन में कोशन आ सकता है सिर्फ सेकर का पूर अपॉइंटमेंट रहा है सेंटर पैनलोग की चेर्मेन बने 65th National Film Award के अपार्ट फॉम एक कोशन एसे स्टेटिक आ सकता है कि Information Broadcasting Minister नेम and Textile Minister नेम in the name in the constituency of the अब दी इस्विल पी इराणी तो शीज़ राजी सम्वर MP from the Gujarat इक्जाट्ली तो सारे facts clear है सारे points यहां पर समझ में आ रहे हैं जितने भी बाते यहां दिखाई जा रही है हुम को अभी हाल पिलान नोट करते चलेंगे ध्यान से सुनते चलेंगे पीडियेफ अवेलेबल हो जाएगा वीडियो खतम होने के बाद तो आप वहां से उसको डाउनलोड कर पाएंगे और इन सभी को अपने पास स्टोर कर पाएंगे चले तो हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं सब जूनियर नाशनल वूशू चांपियनशिप हाज बीन स्टार्टे इन जम्मू सत्रवी सब जूनियर राष्ट्रिय वूशू चांपियनशिप जम्मू में शुरू हुई है तो अब अगर बात करें यहां तो एपोइंटमेंट के बाद एक इंपोर्टेंट है जुड़ी हुई किससे एक चैंपियनशिप से इवेंट है जम्मू इसका वेन्यू है तो इतना तो क्लियर होता है तो अब जे गुरू क्या करेंगे इस एडलाइन के बारे बारे बात करें तो यहां से वनलाना इस एक लाइन में एक जामेनेशन में आ सकता है तो इसके लावद जम्मू के ऐपक्ट देखते हैं और आते हैं जम्मू कशमीर की तो वह है जम्मू चीफ इनीस्टर is the मेवुवा मुक्ति और गवरन नरिंद एनन बोहरा इन एन बोहरा इन बोहरा इस गवरन ऑफ जम्मू इंकशमीर Official Languages उर्दू, टोटल लोगतवा सीट 6, राजसवा सीट 4, टोटल नमबर अफ डिस्टिक इन, इन जम्मु इन कश्मीर इस 22, लार्जेस सिटी ऑफ जम्मु इन कश्मीर इस सिली नगर, जो इस्टिट्स की बात करें जिनसे बॉडर टाच होता है वो है हिमाचल पदेश और प यह examination में maximum time पूछा गया है, यह सारे के सारे नैशन पाक सापके जम्मु इन कश्मीर में है, कुछ वाइडलाफ सेंचुरी गुलमर्ग examination में पूछी गई है, होकेर सर वाइडलाफ सेंचुरी नेम थोड़ा अजीव इसका, जस रौता वाइडलाफ सेंचुरी एंड यह भी जम्मु इन कश्मीर में, अभी तक सेशन में हमने जम्मु इन जेन के के फैक्ट इसनी बार शियर नहीं करें हैं, तो आपको इनके नैशन पाक से फोकस करेंगे, इनके वाइडलाफ सेंचुरी पर फोकस करेंगे, लोग सबसीट, राज्य सबसीट, नमबर ओफ डिस पर है जम्मु इन कश्मीर में, इक्जाटी, तो यह तो points important है ही, sports की एक event की बात हुई, उसके venue की बात हुई, venue से जुड़ा एक नया state जम्मु तो यहां पर आपको जम्मु इन काश्मीर के सारे के सारे facts ध्यान रखने पढ़ेंगे ही, and yes, do remember the CM and governor's name, क्योंकि यह आगे भी revise होते चलेगे, चले आगे बढ़ते हैं, the ugly next important headline, union cabinet has approved the signing of MOU between India and Zambia in the field of judicial corporation, के इंद्रिये मंदल ने नियाइक सहयो किक्षेतर में भारत और Zambia के बीच समझोते ग्यापन को स्वीकृती दे दी है, so अब यहां पे agreement हो चुका, MOU हो चुका, judicial cooperation के लिए और उस पे approval आया है, तो अब सर यह किस तरीके से important होगा? अब फोकस करने वाली बात यहां पर बनती है, what is the capital of the Jambia, the capital of Jambia is the Lusaka and currency Quacha, examination में Jambia की currency पूछी जा चुकी है, तो please focus करेगा, capital of Jambia is the Lusaka and currency is Quacha, the president is the Edgar Lungu, Edgar Lungu is the president of the Jambia, तो यहां से आप देखेगा, समझेगा, Jambia के static fact ज्यादा important बनेंगे, और एक चीज़ one-liner समझ बजने की बात है, India plus Jambia is equal to judicial cooperation more than enough रहेगा, exactly, अब अगर यहां पर बात करें, तो Jambia के static facts और अगर आप सेशन में देखो, तो Jambu and Kashmir, Jambia, यह कुछ ऐसे static facts connect हो रहे हैं, जिनको हमने regular basis पे अभी आपके साथ डिसकस नहीं किया है, so do concentrate, and yes, इनको याद करते चलें, session के side by side ही, PDF तो available हो ही जाएगा, जितना भी content आपको यहां पे दिख रहा है, वो सब आप store कर पाएंगे, चले आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, the next important headline, union cabinet has given its ex post approval for the MOU between India and Canada on IPRS, केंद्रिय मंत्री मंदल ने भारत और कैनेडा के बीच IPR पर समझोता ग्यापन को अपनी पूर्व व् अंजूरी दे दी है, so अब ex post approval और अगर बात करें यहां पे तो already MOU आज का है पहले भी India Canada के बीच में, अब यह किस तरीके के questions frame करने वाला है, देखिए अभी हमने इंडिया और जांबिया का एक agreement देखें, judicial corporation के शेतर में, second agreement की बात कर intellectual property right, intellectual property rights की case में India ने agreement sign किया था, Canada के साथ अब उसको cabinet ने approval दे दिया, अब यहां पर यह intellectual property right है, related to the patent, related to the trademark, इनमें innovations करने के लिए और economy को boost करने के लिए एक दूसरी country, एक दूसरे को यहां पर सही हो करेगी, corporation करेगी, आते हैं जड़े के करके detail में देखते हैं, स्क्रीन को जलूम कर देते हैं, union cabinet has given its ex post approval for the MOU between India and Canada, point number one, the MOU was signed on 23rd January 2018, point समझेगा, 13th January 2018 को यह agreement sign हो चुका है, अब cabinet के द्वारा इसको approval दी गई है, किस छेतर में है, यह intellectual property, IP, एक keyword माख करिएगा intellectual property, इसका उद्देश कर रहेगा, innovation करना, creativity करना, यह economy को यहां पर दोनों ही देशों की एक नौमी को यहां पर growth होना ही, इसक पूरी मडलन ने भारत और कनड़ा के बीच समझोता ग्यापन को अपनी एक पूर व्यापी मंजूरी दे दी है, बौदिक संपदा इसे हम intellectual property को हिंदी में बोलते हैं, इस छेतर में 25 सहयोग के कारिक कलापां को स्थापित करने के लिए, यह 23rd फर्विद्य अठारे को इस MOU का उद्देश दौनों देशों में नवो मेशनर, रचना शीलता और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है, तो प्लीज फोकस करने वाली बात है, कुछ कीवर्ड उठा लीजे यहां पर, कि intellectual property के छितर में, एरिया में किस देश के साथ agreement हुआ है, तो वो आंसर बनेगा, क के साथ, अगर judicial cooperation की बात होती, तो वो याद रखना है, जांबिया के साथ, केनडा की बात तुरू, capital of Canada is the Ottawa, currency dollar and the prime minister of the Canada is the Justin Trudeau, बिल्कुल, तो Canada के facts और इस news headline से जोड़े सारे prospects आपको दिख रहे हैं सामने, regular basis पे current affairs live होता है, सुभा 7 बजे और उसका समय भी सुभा 7 बजे ही है, बट येस, आज हमने इसको साथे साथ पे शुरू किया है, undoubtedly ये भी बात सही है, बट येस, Cal का timing, current affairs live का timing is 7 a.m. at Mahindra Guru, आगे बढ़ते हैं हम अगली headline पी करए, इंडिया has won the 22 medals in the ISSF Junior World Cup in Sydney, Australia, भारत ने Australia के Sydney में ISSF Junior World Cup में 22 पदक जीते, So yes, सब यहाँ पर एक बात करें, तो खतंग हो चुका है, ये event और अब final medal kelly हमारे सामने है, तो अब सब इस पर क्या कहा जाएगा? देखे समझेगा यहाँ पर, मैंने individual जो medalist हैं, उनके नाम मात किये हैं, individual medalist gold भी है, silver भी है, bronze भी है, number of medals इंडिया ने कितने जीते हैं, individual category में कितने जीते हैं, team में कितने जीते हैं, वो सारी चीज़े हैं, बाइपर किट की गई है, तो first of all, इंडिया ने total number of medals कितने जीते ह point number 3, out of 22 medals, gold 9, silver 5 and bronze 8, 8 and 5, 13, 13 and 9 is equal to 22, अब देखे के समझेगा, gold medalist की बात करूँ, इंडियन gold medalist की बात करता हूँ, यह मैंने I bracket में mark किया है, इसे मैंने बोले individual, team में नहीं लिया, इन्नों ने individually यह gold medal जीता है, मुशकान भनवाला, मनु भाकर, अनीश भनवाला, एन इला वैलन वाला रिवन, यह gold medalist के नाम तो आप रट्टा मार लीजेगा, examination में खुश ना सकता है, इन में से किसी का भी नाम दे दिया जाए, और पूछ ले जाए, is related to which sport, तो मनु भाकर, अनीश भनवाला, इला वैलन वाला रिवन, एन मुशकान भनवाला, all four are related to the shooting, दोस्तों यहाँ पर bronze medal जीता गया, यह individual category में है, और silver medalist की बात करना तो गौरव राना एक एक लोते हैं, जिनके द्वारा यहाँ पर silver medal जीता गया, तो focus कनने वाली बात मैं कहूंगा, gold medalist पर कननी आपको, कि Indian gold medalist के name कौन से है, जो कि Indian gold medalist कौन कौन है, मुशकान भनवाला अम next बात करते हैं, next slide में आते हैं, next point देखते हैं, total number of medals कितने रहें, 22 रहें, 9 gold medal रहें, 5 silver रहें, 8 यहाँ पर bronze रहें, अभी हमने देख लिया था, next एक और slide में देख लेते हैं, individual category में इंडिया के medals कितने रहें, देखे कर समझेगा, first place पे चाइना बना था, second place पे इंडि यहाँ पर मैंने yellow से mark किया है, individual, team and total, individual में आप देखते हैं, इंडिया ने total number of medals जीते हैं, 9, team category में जीते हैं, उन्होंने 13, total आप करते हैं, उनका बना है 22, individual में 4 gold आये थे, मैंने आपके साथ share कर दिया, एक silver medal था, वो मैंने आपके साथ share कर दिया, 4 bronze medal थे, वो मैंने आपक इसको, exactly, तो यहाँ पर यह तो अब ISSF event खतम हो चुका है, और अब इसके सारे static facts भी आपके सामने हैं, इंडिया रहा है second most position पे, with the three medal difference with China, and yes, यह news headline important थी, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, अगली headline, बंधन bank has become India's eighth most valued bank, बंधन bank भारत का आठवा सबसे मुलिवान bank बन गया है, so अब बिलकुल देखें, अगर तो RBI के strict norms, अभी हाल फिलाल देखने को मिल रहे हैं सारे banks में, economy sector में, but उसी बीच में यहाँ पर India's eighth most valued bank की भी लिस्टिंग सामने आ गई, बंधन bank का नाम आया है तो अब सार इससे किते facts connect करेंगे, देखें एक keyword होता है market capitalization, market capitalization मतलब यह होता है कि आपके market में shares कितने हैं, और उस share की एक share की value अगर आप उससे multiply करते हैं, total जो amount निकल कर आता है, उसे हम बोलते है market capitalization, point समझेगा, outstanding share of a company into face value of share is equal to the market capitalization, तो market capitalization में यहाँ पर eighth most valued bank बना है बंदन बैंक, और आते हैं facts में देखते हैं, detail में यह भी देखेंगे कि most valued bank कौन सा है, और बंदन बैंक से पहले eighth most कौन सा था, बंदन बैंक has become the India's eighth most valued bank with the market capitalization of the 56,000 करोट, अगर market capitalization word clear है, तो please comment box में मुझे बताजी, हाँ sir, market capitalization का मतलब clear होगा, market capitalization मतलब, market में आपकी capital कि नहीं है, exact अगर मैं सनल सब्दों में बात करूँ, total number of outstanding shares into, एक share की कीमत है, मानकर चलता हूँ, 1000 share outstanding है, और एक share की कीमत 10 रुपे है, तो 1000 into आप 10 करते हैं, तो total capital कितनी होगी market में, 10,000, तो आपकी market में capital के आधार पर कितनी capital है, उसमें आपकी position पे हो, उसे बोलते है market capitalization, त capital के आधार पर जो बैंक है, वो 8th most valued जो बैंक बनाया है, वो है बंदन बैंक, तो बंदन बैंक has become the India's 8th most valued bank with the market capitalization of 56,000 करोड, बंदन बैंक 56,000 करोड रुपे से अधिक के बाजार पूजी करण के साथ भारत का आठवा सबसे मूलिवान बैंक बन गया है, बंदन बैंक की ब आपका भला सबकी भलाई, let's please focus on headquarter and the tagline, headquarters in Kolkata, West Bengal and the tagline of a बंदन बैंक is आपका भला सबकी भलाई, next slide में देखते हैं most valued bank की बात करें, तो HDFC is the most valued bank around 491873, उसका market capitalization है, point समझेगा, 27th March को इसका last updated है, और इन करोड ये mark किया गया, 4,90,873 यहाँ पर करोड की बात हुरी market capitalization ह इससे पहले अगर हम बंदन बैंक से बात करें तो इसको यहाँ पर take over किया, एक तरीके साथ से फीचे छोड़ते हूँ, बंदन बैंक 8 most valued बन गया है, तो आप देख सकते हैं HDFC largest है, State Bank of India second largest है, KOTAK महंदरा बैंक is the third largest in terms of the market capitalization, ICICI bank 4, Texas bank 5, Indescent bank 6, Yes bank 7, बंदन बैंक 8th largest in terms of market capitalization, Bank of Borda is the 9th largest in terms of market capitalization and top 10 की बात करें तो tap 10 में जो अभी fraud जिसमें हुआ था, Punjab National Bank is the 10th largest in terms of the market capitalization, Exactly, तो ये तो सारे points important है ही, बैंक से related सारे के सारे जितने भी information यहां आती है, headquarters हो, taglines हो, सब को आपको याद रखना ही है, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, अगली important headline, Rosemary Di Carlo has been appointed as the head of UN political affairs, Rosemary Di Carlo को संयुक्त राष्टर के राजनेतिक मामलो का प्रमुक्त नियुक्त किया गया है, So, after so many days, we have a lady in the headline, और इसके अलावा गर बात की जाए, तो appointment में जुड़ा है, इनका नाम, Rosemary Di Carlo, अब सर, ये कैसे चर्चित हैं, और किस तरीके से इस news headline से question बन सकते हैं? देखे, US ambassador to United Nation भी रही है, American diplomat है, Rosemary Di Carlo, now she is appointed first woman है, जूकि United Nation political affairs को head करेंगी, तो important appointment तो है, United Nation का है, United Nation के fact भी important बनते हैं, आते हैं, facts में के करके देखते हैं, examination के लिए क्या चीज़ें आपको याद रखी है, American diplomat, Rosemary Di Carlo, first woman to head United Nation political matter, she will replace, she has replaced Jeffrey Feltman, ये भी American थे, American थे, American नहीं ही, American को replace किया है, now American diplomat Rosemary Di Carlo की बात करें, तो है पहली woman मनी है, जो की political affairs को United Nation के head करेंगी, United Nation की बात करें, कल भी हमने discuss किया था, one more time, बिल्कुल याद हो जाना चाहिए, तो foundation year of the United Nation is the 1945, Secretary General of the United Nation is Antonio Guterres, 9th Secretary General of the United Nation, please remember, he is a 9th Secretary General of the United Nation and he is from Portugal, Deputy Secretary General, Deputy Secretary General of the United Nation is Amina J. Mohamed, Amina J. Mohamed, Deputy Secretary General है, Sanyukhtarast की United Nation की और वह पांच भी, पांच भी Deputy Secretary General है and she is from Nigeria, Headquarter of United Nation is in New York City and total member country in United Nation is 193, guys, please remember, 193 countries are the part of the, are the member of the United Nation, Capital of Portugal is Lisbon, L-I-S-B-O-N, Lisbon is the capital of Portugal and the currency is Europe, Capital of Nigeria is Abuja, Abuja is the capital of Nigeria and currency Naira, ये दो पॉइंट पोकस करिए कि जितनी इन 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 साथ की साथ पहलाल उसके static facts भी आप लान करते चलिए, इसके अलावा जो नाम निकल के आ रहे हैं वो भी important है somehow, somewhere, क्योंकि आपको पता है कि हर एक fact prospect से कभी भी question बन सकता है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं the next very important headline, Reserve Bank of India has imposed a penalty of 58.9 crore on ICICI bank, Party Reserve Bank ने ICICI bank पर 58.9 crore का जुर्माना लगाया है, तो अब ये क्या है और किस तरीके से यहाँ पर अब ये सामने आया है? देखिए अगर हम अपनी बात करें हमारी savings होती है, हम उन्हें maximum option है कैसे कैसे deposit कर सकते हैं, कैसे कैसे हम उन्हें profit down कर सकते हैं, सबसे अगर बात करूँ जो most favorite चलता है परसन का, वो है savings account में deposit करना, apart from government ने एक और source दिया है, वो है securities, government securities सरकारी पृतिपूतिया, सरकारी पृतिपूतिया is nothing, एक paper government, for example बोल रहा हूँ, एक paper government ने दे दिया, कह दिया इस paper की value एक लाक रुपे है, यह आपको हमेंने एक paper दे दिया, इस paper की value एक लाक रुपे, इस paper को जब आपको issue किया जाता है, तो समझेगा या तो उस पर interest मिलती है, उस उसे discount पर issue किया जाता है, तो government ने कहा कि हम आपको इस paper पर 10% की interest देंगे, मतलब एक लाग का आपने government से paper खरीद लिया, एक प्रतिवूती, security, आपके amount की security in terms of the paper, तो यह होती है, सरकारी प्रतिवूती, government के द्वारे paper issue किया थे, government के द्वारे security issue किया थे हैं, तो एक तरीके से आपको पैसा invest हो जाता है, उस पर आपको return मिलता है, तो जो ICICI bank है, जो on behalf of government या कह सकते हैं, कि अपनी तरफ से security issue कर रहा था, उसके लिए RBI ने norms बना रखे थे, कि आपको यह वाले norms follow करने हैं, यह fulfillment करनी हैं, उन्ही norms के disclosure में, उन्ही norms के जो भी प्रक्टी करण होता है, प्रक्टी करण बोलते हैं, उसके disclosure के regarding यहाँ पर penalty लगाई गई है, जो उसके disclosure के regarding जो यहाँ पर RBI ने rules बना रखे थे, उनको fulfill ना करने की वज़े से, So RBI has imposed a 58.9 करोर fine on ICICI bank, for failure to meet the disclosure norms on the seal of security, भारती रिज़र बैंक ने प्रतिभूतियों के विक्री पर, प्रक्टी करण मान दंडों को पूरा करने में विफलता के लिए, ICICI bank पर 58.9 करोर रुपे का जुर्माना लगाया है, ICICI bank foundation year is the 1994 1994, MDN CEO is Chanda Kocher, tagline है इसकी हम है ना खयाल आपका, RBI was established in the year of 1st April, 1985 exact date is 1st April, Governor of RBI is Orjit Patet, इससे पहले रगुरा मराजन जी थे, Headquarter of Reserve Bank of India is in Mumbai महरास, Total Deputy Governors in Reserve Bank of India is 4, समझेगा Total Deputy Governors होते हैं RBI में 4, बट इन में से एक पत अभी चल रहा है, खाली एक चल रहा है वेकेंट, तो at present तीन Deputy Governors हैं, और वो तीन कौन-कौन है, एनस विशुनाथन, विरलवी अचार एंड बीपी कानुन गो, बीपी कानुन गो अभी हाल ही में बनेते, ब्रभू प्रशाद कानुन गो, इन में से रीसेंटली जो बने उन में, बीपी कानुन गो का नाम आता है, तो फोकस करियोगा Deputy Governors कौन-कौन से हैं, है ना खयाल आपका, अब RBI ने टोटल मॉनेटरी पेनल्टी लगाई, कितनी है वो अमाउंट या तकना है, 58.9 करोड पेनल्टी लगी है ICICI Bank का, इक्साटली, तो बार-बार रेपिटेशन का मतलब ही सिर्फ यह होता है, कि आप जितनी भार सुने, उतने में ही आपको यह सारा डेटा याद हो जाए, because we agree, कि यह सारे facts confused करते हैं आपको, चलिए आगे बढ़ते हैं, फटा-फट देखते हैं अगली headline, इसरो successfully launched a communication satellite G-SET 6A from Shri Hari Kota, भारती अंतरिक शनुसंधान संगठन ने, श्री Hari Kota से संचार उपगरह G-SET 6A का सपल प्रक्षेपन कर लिया है, so yes, science and technology और इसके अलावा यहाँ पे कई सारी बाते सामने निकल के आएंगी, इसरो के static facts भी होगे, तो चलिए सुनते हैं जल्दी से इसके सारे facts, देखें समझें यहाँ पर इससे पहले दियार पंद्रे में गवर्मेंट ने G-SET 6A भी लाँच की ते, इसरो ने, यह communication satellite है, और यह पहले से काफी बहतर यहाँ पर इसमें improvement की गई है, और कहा गया है कि जितनी भी हमारी जो सैना होती है, वो जब remote areas में जाती है, तो उनसे connectivity नहीं बन पाती है, तो यहाँ पर satellite communication को, point समझेगा, satellite communication को और improve करने के लिए, एक यह जो satellite launch की गई है, इसका नाम है G-SET-A, इसके बहुत जूम करते हैं और visible रहेगा, Indian Space Research Organization launch, G-SET 6A communication satellite, एक एक जो शब्द के रहों, फ्लीज इस पर focus करिएगा, G-SET 6A is what, it is a communication satellite, संचार उपगर है, examination में यह question आता है, कि G-SET 6A क्या है, किसी भी satellite का नाम दे दे, और पूछ ले जाए और यह है क्या, तो यह आपको याज रखना है, communication satellite, using the GSLV F08, जो geosynchronous satellite launch vehicle, जिसके द्वारे से लांच किया गया, उसका नाम है GSLV F08, GSLV की बात करूँ, तो इसको नाम दिया था, जो इस रोखी बात करते हैं, उनके द्वारे इससे नाम दिया गया था, Naughty Boy, और Naughty Boy नाम देने का रीजन यह रहा है, क्योंकि इसकी out of 11 जो प्लैट रही है, उसमें से 5 दोस्तों फेलर हो गई थी, तो इसको इन्होंने बड़ा इंटरस्टिंग नेम दिया था, Naughty Boy कहा भाई, अगें ना यहां पर यह दिक्कत दे जाए, तो यहां पर आपको फोकस करना है, जीज़एट 6A is a communication satellite, जीएसलवी एक launch vehicle है, जिसके द्वारे से launch किया गया, जीयो सिंक्रोनस satellite launch vehicle, नेम इस जीएसलवी F08, प्रॉम दी SDSC, सतीज धवन Space Center, यह है कहां पर, आंद्रपदेश के शीरी हरी कोटा में है, इसकी जो around satellite की cost रही है, और government का यहां पर, यहां पर कहना यही रहा था, कि जो communication है, उसको और improve किया जाए, और यहां पर, जो mobile calling है, communication को बहुत आसान बनाने में, यहां पर यह बुला गया है, कि यह satellite दमदार role play करेगी, और basic लिए जो दूरत इस्थान होते हैं, वहां पर calling को और आसान बनाने के लिए, remote areas में calling को और आसान बनाने के लिए, इस satellite का उप्योफ किया जाएगा, और इसकी जो around cost रही है, वो 270 करोड रुपे रही है, इसरो की बात करो, Indian Space Research Organization, Foundation Year is 1969, Headquarter is in Bangalore, Karnataka, and the Secretary is the case 7, अभी recently appointed होए, पर फोकस करिएगा, Secretary is the case 1, Headquarter most important बनेगा, Headquarter of ISRO Indian Space Research Organization, is in Bangalore, Karnataka. Exactly, और इतनी सारी important headlines के साथ, यहां पर for sure एक लाइक तो बनता है, और आज यहां पर अगर हम देखें, तो आप सभी की connectivity भी बनी हुई है, regular basis पर तो अपने appreciation को fix करने के लिए, जल्दी से, जल्दी से like के बटन पर क्लिक करते, ताकि आपकी appreciation स्माहिद्रा गुरू पर fix हो जाए, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, with the very next important headline, स्री कुमारन थंपी has been awarded with a J.C. Daniel Award, श्री कुमारन थंपी को प्रतिष्ठ जेसी डानियल परुसकार से सम्मानित किया गया है, तो यहां पर recognition है, awards है और इसके अलावा नाम जो जुड़ा है, that is स्री कुमारन थंपी, तो अब सर यह किस फील से जुड़े हैं और किस तरीके का यह अवार्ट रहा है, केरला गुवर्मेंट का सर्वुचिन सम्मान है, सर्वुचिनाल एक सम्मान बिल्कुल मैं कहूंगा, यहां पर मलयालन सिनेमा में योगदान के लिए इनको दिया जा रहा है, जेसी डैनियल अवार्ट और यह क्या बात करने तो किसको दिया जा रहा है, श्री कुमारन थंपी को, फोकस करने वाली बात है, इस साल किसको दिया गया, नेक्स जेसी डैनियल अवार्ट से रेलेटिट फेक्ट क्या है, देन हम मूब करेंगे केरला के स्टेटिक फेक्ट पे, तो आते हैं स्क्रीन को जूम करें, लेरिस्ट एंडी डिरेक्टर, श्री कुमारन थंपी, हैस बिन सलेक्टेट फोर दी जेसी डैनियल अवार्ट, तक केरला ज गवर्मेंट हाइस्ट ओना, पर लाइफटाइम कॉंटर्विशन टू दी मल्यालम सिनेमा, मल्यालम सिनेमा में, लाइफटाइम कॉंटर्विशन के लिए, योगदान के लिए, केरला गवर्मेंट का जो हाईस्ट ओनर है, सरवोच सम्मान है, वह किसको दिया गया है, जीसी डैनियल अवार्ट जिसका नाम है, वो दिया गया है, श्री कुमारन थंपी को. J.C. Daniel Award is Kerala's highest award in Malayalam It is presented by the Kerala State चले चित्र अकेडमी चले चित्र अकेडमी जो Kerala State की है Kerala राजी की है उसके द्वारा दिया जाता है इसे established हुआ था 1992 1992 में इसकी अंतरकत जो price दिया जाता है वो है 5 lakh रूपीज का and apart from बात करूँ तो first winner कौन थे तो T.E. वाशुदेवन was the first recipient of the J.C. Daniel Award जहां तक मुझे याद है ये 1992 में ही ने दिया गया था बट आप focus करिए का first winner कौन है exact year मेरे को अभी confirm नहीं है बट पिर भी T.E. वाशुदेवन क्योंकि established 1992 में हुआ तो जहां तक मुझे भी याद है कि T.E. वाशुदेवन was the first recipient of the J.C. Daniel Award next बात करते हैं यहां पर केरला के static fact उन पर focus करते हैं first of all capital of केरला is the तिरुबंत पुरम chief minister is पीनाराई विजियन and the governor is P. Sadaasivam please guys remember capital of केरला is the तिरुबंत पुरम, chief minister is पीनाराई विजियन and governor is P. Sadaasivam total district in केरला is 14 official language is Malayalam and statehood की बात करना exact date the 1st November 1956 please focus official language of केरला is Malayalam total district है 14 पीनाराई विजियन is the chief minister मुख्यमंत पुरम जो उसकी वहां की राजदानी है वहे तिरुबंत पुरम और जो वहां की governor है वो है P. Sadaasivam अनामोदी शोला नेशनल पार्क एरावी कुलम नेशनल पार्क मत्थी केतन शोला नेशनल पार्क पंपादम शोला नेशनल पार्क पैरयार नेशनल पार्क साइलेंड वैली नेशनल पार्क से सारे के सारे नेशनल पार्क आपके केरला में पिर अगेन कहुंगा मैं यहाँ पर शोला वर्ड मात कर लीजी जहाँ पर भी शोला नैशल पाक्स में लिखा आजया समझ जाएगा उनके वो नैशल पाक्स कहाँ पर है वो सारे के सारे दोस्तों नैशल पाक्स केरला में है इसके अलाबा याद रखे है पैरयार नैशल पाक् बात करें तो कथा कली is a famous dance form of केरला टोटल लोगसभा सीट इस 20 राजसभा सीट इस टू प्लीज रमेंबर टोटल लोगसभा सीट इन केरला इस 20 राजसभा सीट टू नमबर ऑफ इस नमबर ऑफ स्टेट की बात कुरू जिन से इसका वार्डर टच होता है वो हैं दो कौन-कौ यहां पर तमिल नाडू है और उपर देखते हैं तो आपको करनाटका है तो नमबर ऑफ इसके नमबर ऑफ स्टेट कौन्स है जिससे वाडर टच होता है वो हैं टू और कौन-कौन्स है वो है दोस्तो करनाटका और तमिल नाडू इसके अलाबा दो वन-liner news और है उन्हें औ इस प्रकार की questions आ जाते हैं कि कौनसी इंडियन कंपनी खरीदने जा रही है तो यहां पर एक बड़ी बात है कि ऐसे रो जंक्शन होल्डिंग्स को कितने रुपे में खरीद रही है 80.85 मिलियन में खरीद रही है इंडिया की JSW स्टील सेकंड यहां पर एक line में याद रखना हैं question answers और देखते हैं direct in direct क्या क्या question बन सकते हैं so here comes the very first question who has been appointed as chairman of the central panel of 65th national film awards किसको 65 राश्री फिल्म पुरुषकारों के केंद्रिय पैनल के अध्यक्ष की रूप में न्युक्त किया गया है शेकर कपूर, पीश शादरी, गौतमी तडीमला, इंतियाज हुसैन या रंजीत दास so shekar कपूर has been appointed as the chairman of the center panel of the 65th national film awards exactly let's check out the next one in which city 17th sub junior national wushu championship has been started 27th sub junior rashtri wushu championship के सहर में शुरू हुई देरादून, Jammu, New Delhi, Ambala या जैपूर so in Jammu 17th sub junior national wushu championship has been started exactly let's check out the next one union cabinet has approved the signing of MOU between India and which country in the field of judicial cooperation केद्रेवंत्री मदल ने नाइक सायोग किक्षेत्र में भारत और किस देश के बीच समझाते ग्यापन को स्विक्रती दे दी है गुआना, Zambia, Gambia, Namibia या गिनी ये कुछ countries है, confusion रहता है, इनके static fact में भी बड़ा answer is the Jambia Union cabinet ने judicial cooperation के छेतर में Jambia के साथ agreement को approval दिया है और focus यहाँ पर करना है इन countries के effect गौाना, Jaws Town dollar, guys please focus गौाना, Jaws Town dollar, Jambia, Lusaka, Quach जांबिया, Lusaka, Quach और गांबिया, Vansul Dalasi, D-A-L-A-S-I Dalasi नामी भिया, Windhock dollar गिनी की capital बनेगी, it's a connectory, connectory is a capital and currency franc चलो आगे बढ़ते हैं, अगले question भी बरा Union cabinet has given its ex-post approval for the MOU between India and which country on IPR केंद्रिय मंत्री मंदल ने भारत और किस देश के भीच IPR समझोते पर समझोते ग्यापन को अपनी पूर्व व्यापी मंजूरी दे दी है Argentina, Germany, Canada, Uganda या Ukraine तो guys answer is the answer is the Canada, इंडिया का एक Canada के साथ agreement रहा था तेहिस परवरी को उसी को government के दोर approval दी गई है in the area of intellectual property right, यहाँ पर याद रखना है बॉद्दिक संपदा के छितर में है agreement को approval दी गई अब बात करें Argentina की, तो Argentina capital is the Amsterdam and currency euro please remember, Argentina की बात करें यहाँ पर, तो Argentina की capital है दोस्तो, Amsterdam currency euro, अर्जंटीना की बात कर दो, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह सारे facts आपको भी comment box में revise करते चलने हैं, तभी तो सारे data clear हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं, अगली next important question, India has won the dash medals in the ISSF Junior World Cup in Sydney, Australia, भारत ने Australia के Sydney में ISSF Junior World Cup में कितने पदक जीते, 29, 22, 28, 25 या 21, एक्जेक 22 medals India ने जीते हैं ISF Junior World Cup में, venue पर focus करिएगा, ISF Junior World Cup was held in Sydney, Australia, इंडिया has won a total number of medals is equal to 22, and last and most important, वो gold medals के नाम, इलावेलन वालारेवन, मनु भाकर, एंड मुशकान भनवाला, एंड अनीश भनवाला, इन पोर नेम्स को याद रखेगा, इन्होंने gold medal जीते थे, यह important है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला question, किश्वर नैशनल पार्क is located in which state, किश्वर राश्ट्री उद्ध्यान कि सुराजय में स्थित है, अधनाचल प्रदेश, उत्वर्देश, मंधिप्रदेश, जमु एन काश्मीर या आंधिप्रदेश, तो किस तबार है में इस दची गम एंड सलीम अली नैशनल पार्क के सारे के सारे नैशनल पार्क आपके situated हैं या मुएन कश्मीर में, इक्जाक्टी, लेट्स प्रसीड तुदा नेक्स वान, वाट इस दे कैपिटल ऑफ जांबिया, जांबिया की राज़ानी क्या है, नाइजिरिया की कैपिटल है, अबूजा, अबूजा, इस दे कैपिटल ऑफ नाइजिरिया, अबूजा, नाइरा, एंड लिस्बन, पूर्टगाल वही, अभी हम देख रहे थे, पूर्टगाल सही है, अन्टोनियो गुटर, सेकरेटरी जनल ऑफ युनाइट नेशन, कैपिटल ऑफ पूर्टगाल इस लिस्बन, करेंसी युरो, एंड विंडॉक इस दा कैपिटल ऑफ नामीबिया, नामीबिया, विंडॉक डॉला, इक्जाक्टी, चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्टन गिरा, वाट इस दा कैरेंसी ऑफ कैनेडा, कैनेडा की मुद् इस दित है, अरुनाचर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मंदर प्रदेश, जम्मू काश्मीर या आंधर प्रदेश, तो गैस आंसर इस दी जम्मू कश्मीर वो लट जील, अर जमू काश्मीर में इस दित है, इक्जाक्टी, लेट इस प्रसीड टु क्वेश्य नम्बर 10, which bank has become India's 8th most valued bank with a market capitalization of 56,000 crore रुपीज कौन सा बैंक 56,000 करोड रुपे से अधिक के बाजार कुंजी करन के साथ भारत का आटवा सबसे मुलिवान बैंक बन गया है बंधन यू को देना पंजाब या बैंक को बरुड़ा आटवास बैंक बन गया है लेट्स प्रोशीड टू नेक्स वान बैंक का मुख्याले कहा है नियू ड़ियली मुम्बई कौल कटा देहरदूर या चिन्ने और बाकी सारी सिटीज में किस-किस बैंक के एड़कॉर्टर है वो आप कमेंड बॉक्स इंपोस्ट कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरह भारतिय रिजर्व बैंक ने प्रति भूतियों की बिक्री पर प्रकटी करण मान दंडो को पूरा करने में विफलता के लिए किस बैंक पर 58.9 करोड रुपे का जुर्माना लगाया है SPI, ICICI, HTFC देना या YES Bank तो यहाँ पर याद रखना है, ICICI Bank ने अभी जो सिक्यूरडी होती है उनके CL के केस में जो डिस्क्लोजल नॉम्स होते हैं उनको फुल्फिल नहीं किया था इस वज़े से Reserve Bank of India ने 58.9 करोड रुपे की उस पर पैनल्टी इंबोस की है Exactly, let's proceed to next one Who is Deputy Governor of RBI, RBIQ Governor कौन है NS Vishunathan, Viral B. Acharya, BP Kagnon को, All of the above या None of these तो का अंसर की बात करूँ यहाँ पर तो All of the above is the right answer Number of deputy governors होते हैं, वो 4 होते हैं, अभी एक पद खाली चल रहा है तो अभी number of deputy governors वो 3 है NS Vishunathan, Viral B. Acharya, याद अखना, it's not a viral B. Acharya, it's a Viral B. Acharya and BP Kagnon Go. Exactly, let's proceed to next one Which Indian company will buy Acro Junction Holdings for 80.85 million dollars, कौन सी भारते कंपनी Acro Junction Holdings को 80.85 million dollars में खरीदेगे JSW Steel, Tata Steel, JSW Steel, Visa Steel या Bruchan Steel लेखे, option number first and three will को same है, तो यहाँ पर answer आप first mark कर दीजे, जो पहले होता उसको mark कर दीजे JSW Steel which will buy the Acro Junction Holdings for 80.85 million बिल्कुल, let's proceed to the next one Who has taken over as the DGHS in the Health Ministry? किसने स्वास्त मंत्राले में DGHS के रूप में कारिभार सम्हाला है Sumit Kupar, Tanya Gupta, Pramila Gupta, Vivek Sharma, Rakesh Sharma So guys, answer is Dr. Pramila Gupta has taken charge as the Director General in the Health Secretary Exactly, let's proceed to next one Indian Space Research Organization successfully launched a communication satellite dash from Shri Hari Kota भार्ती अंतरिक शनुसंदान संगितन निश्री हरी कोटा से संचार उगर है किसका सफल प्रक्षेपन किया है? G-Sat 6N, G-Sat 6A, G-Sat 6M, G-Sat 6X या G-Sat 6Z So answer is G-Sat 6A, G-Sat 6 launch की गई थी, वो 10-15 में लाँच की गई थी यह communication satellite है, जिसे कल इसरो के द्वारा यहां पर लाँच किया गया है Exactly, let's proceed to next one So Siri Kumaran Thampi has been awarded with the J.C. Daniel Award Exactly, the direct one to remember इसी के साथ we will end up this session today Do not forget to click on the like button before getting offline Comment करे, वीडियो को जाद स्यादा शेर करे And yes, new viewers channel को subscribe जरूर करे And आपके पास अभी भी मौका है कल है 31st of March So 31st of March तक आप अपनी success story शेर कर सकते हैं Description box में लगे link के साथ Mahidra Guru पे मिलेगा मौका आपको हर एक सरकारी नौक्री में selections के experience को यहां पे share करने का Not only bank, not only SEC, but anywhere आप अभी पिछले दिनों में, पिछले मेहनों में, पिछले वर्षों में कहीं पे भी जहां कहीं पे भी select हुए हैं तो अपनी success story शेर करना चाहते हैं तो उस link में अपनी details जरूर पिल करें चलिए हम मिलेंगे कल सुभा 7 बजे तब तक के लिए खुश रहे हैं ख्याल रखे पढ़ते लिए और भूलेगा मत और सुक्सेस और सुक्सेस थांक यू सो मुँच तक कर दो दे सुक्सू रहे ज़िए खुशय को भी बता कामुट नपनी सुक्स कॉब भी तक कन ऑचे सिन झाए कि हैanor भी खुश